सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा न्यूज चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुच जाएं होटल रसोईये पर सरीयों से हमला कर उतारा मौत के घाट जहां से चिरगाओं थाना छेतर इस्थित कानपूर हाईवे पर बने एक होटल में रसोईये की कार से आए तीन अग्यात लोगों ने सुम्मार के सुबह सरीयों से हमला कर हत्या कर दी घटना को अंजाम देने के बाद तीनों लोग फरार हो गए वहीं घटना की सुचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और जात परताल में जुड़ गई होटल मालिक वचार करमचारियों को थाने लेका चले गई जहां पुच्ताच कर कारवाई की जा रही है वहीं पूरे घटना करम में मामला संदिक्त प्रतीत होता है बताया गया कि कानपूर हाईवे परिस्थित पहलवान होटल पर सुमवार की सुबह करीब पांच बजे कार सवार तीन अग्यात लोग होटल पहुची और होटल के अंदर सो रहे रसोईए पर करीब जो अठावन वरसी है था राजकुमार से तीन लोगों ने होटल मारिक के वारे में जानकारी मांगी बताया गया कि जब राजकुमार ने कुछ भी बताने से इंकार कर दिया तो उक्त लोगों ने उसकी उपास सरीयों से प्राण घार तक हमला किया जिससे उसकी मौके पर मौत हो गई भहीं घटना के बाद होटल मालिक करण सिंग्यादो ने अपने ठाना प्रभारी पुलिस वल के साथ घटने स्था पर पहुंच गया जांच परताल शुरू कर दी वहीं घटना की परताल के दौर घटना संदिक्त पाए जाने पर पुलिस ने होटल मालिक और चार कर्मचारियों को ठाने ले गई पूछताच करने के बाद देर साम तक तीन अग्यात के वरुद्य हत्या का मामलत दर्ज कर कारवाई मजूड की है साथ ही सो का पंजना भर कर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है अब इसके पहले तो आप बता रहे थी कि वो तीन लोग आए और हम सीधा पंचर वाले को जगाने पूछते लोग आपको यह कैसे पता चला कि वो उनको मारने आये अच्छा तो आप क्या काम करता है इंसान और आपने अपनी जान बचा के भाग गए दूसरे को मरने के ही छोड़ दिया आपने उसको क्यों नहीं रोका कितने बज़े की गटना है कितने साल से काम करता था वो गत्ति सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा निव चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरे पहुच जाएं